एक औरत बहुत महेंगे कपड़ों में अपने मनोचिकिटसक के पास गई और बोली डॉक्टर साहब मुझे लगता है कि मेरा पूरा जीवन बेकार है उसका कोई अर्थ नहीं है क्या आप खुशिया ढूड़ने में मेरी मदद करेंगे मनोचिकिटसक ने एक बूड़ी औरत को बुलाया जो वहाँ साफ सफाई का काम करते थी और उस अमीर औरत से बोला मैं इनसे आपको ये बताने के लिए कहूंगा कि कैसे इन्होंने अपने जीवन में खुश्या ढूड़ी मैं चाहता हूँ कि आप इन्हें ध्यान से सुने जीवन में कुछ नहीं बचा था मैं सो नहीं पाती थी खा नहीं पाती थी मैंने मुस्कुराना तक बंगर दिया था मैं स्वयम के जीवन को समापत करने की तर्कीबे सुचने लगी थी तब एक दिन एक छोटा बिल्ली का बच्चा मेरे पीछे लग गया जब मैं काम से घर बाहर बहुत थन थी इसलिए मैंने उस बच्चे को अंदर आने दिया उस बिल्ली के बच्चे के लिए थोड़े से दूद का इंतजाम किया और वह सारी प्लेट सफा चट कर गया फिर वह मेरे पैरों से लिपट गया और चाटने लगा उस दिन बहुत महीनों बाद मैं मुस्क इसलिए ऐगले दिन मैं अपने पडोसी के लिए जो कि बिमार था कुछ बिसकिट्स बना कर ले गई घर दिन मैं कुछ नया और कुछ ऐसा करती थी जिससे दूसरों को खुशी मिले और उन्हें खुश देखकर मुझे खुशी मिलती थी आज मैंने खुश्या डुणडी है दूसरों को खुशी दे कर। ये सुनकर वह अमीर औरत रोने लगी। उसके पास वह सब था जो वह पैसे से खरिच सकती थी। लिकन उसने वह चीज खो दी थी जो पैसे से नहीं खरिदी जा सकती। मित्रों, हमारा जीवन इस बात पर निर्भर नहीं करता कि हम कितने खुश हैं। अपितु इस बात पर निर्भर करता है कि हमारी वज़र से कितने लोग खुश हैं। चलिए जानते हैं आखिर मुस्कुराहट का महत्व क्या हैं। अगर आप एक अध्यापक है और जब आप विश्वास दो गोना हो जाएगा अगर आप एक ग्रुहίνी है तो मुस्कुराते हुए घर का हर काम कीजिए फिर देखना पूरे परिवार में खुश्यों का माहुल बन जाएगा अगर आप घर के मुख्या है तो मुस्कुराते हुए शाम को घर में गुसिये देखना पूरे परिवार में खुश्यों का माहल बन जाएगा अगर आप एक बिजनसमेन है और आप खुश होकर कमपनी में गुसते है तो देखना सारे करमचारियों के मन का प्रेशर कम हो जाएगा और माहल खुशनुमा हो जाएगा अगर आप दुकानदार है और मुस्कुरा कर अपने ग्रहक का सम्मान करेंगे तो ग्रहक खुश होकर हर बार आपकी दुकान से ही सामान लेगा कभी सड़क पर चलते हुए किसी अंजान व्यक्ति को देखकर मुस्कुराइए देखना उसके चहरे पर भी मुस्कान आजाएगी मुस्कुराइए क्योंकि मुस्कुराहट के पैसे नहीं लगते ये तो खुशी और संपन्नता की पहचान है मुस्कुराइए क्योंकि आपकी मुस्कुराहट कई चहरों पर मुस्कान लाएगी मुस्कुराइए क्योंकि ये जीवन आपको दोबारा नहीं मिलेगा मुस्कुराइए क्योंकि क्रोध में दिया गया आशिटवाद भी बुरा लगता है और मुस्कुरा कर कहे गए बुरे शब्द भी अच्छे लगते हैं मुस्कुराईए क्योंकि दुनिया का हर व्यक्ति खिले फूलों और खिले चेहरों को पसंद करता है मुस्कुराईए क्योंकि आपकी हसी किसी की खुशी का कारण बन सकती है और सबसे बड़ी बात मुस्कुराईए क्योंकि ये मनुष्य होने की पहचान है इसलिए स्वयम भी मुस्कुराए और औरों के चेहरों